तो आज सुबही 11 बजे सुप्रीम कोट का फैसला आने वाला था फैसला आया भी मैं थोड़ा लेट हो गया उसके लिए मैं आप से छमा चाहूंगा सुप्रीम कोट के तरफ से एक पॉजिटिव नूज आ रहा है पॉजिटिव डिसीजन लिया गया है उसने CBSC को बोला है कि आप पिछले साल इसी सिचुएशन में एक्जाम को तुरंद कैंसल कर दिये लेकिन इस बार इतना लेट क्यों हो रहा है डिसीजन लेने में नहोंने मैंता मैम कोई बोला है कि आप भी अपना पॉइंट रखिए तो मैंता मैम ने भी बोला है कि CBSC को बोला है कि आप जल्दी से अपना डिसीजन लीजिए बच्चे को बहुत प्रॉबलम हो रहा है बहुत जादे डेट मिल गया है अब तो फैसला लेना ही होगा चुकि ये सिचुएशन बहुत क्रिटिकल है दो फैसला लेना है या तो एक्जाम होगा या तो एक्जाम नहीं होगा अगर एक्जाम नहीं होता है तो प्रॉबलम यह आती है कि क्लास 12 की बच्चों की मार्कशिट नहीं आएगी पता ने चल पाएगा कि उनका 11 12 में वो कैसे थे और अग्जाम होता है तो यह प्रॉब्लम है कि बच्चों की लाइफ डेंजर में पड़ जाएगी तो यह दो प्रॉब्लम है इसलिए CVC ने इतना लेट किया रिसीगा उसने दो दिन का समय मागा है कोट से थर्सडे को उसने बोला है कारी ही वह डिस रीचेजर ले लेगी कि एक्जाम होगा या नहीं होगा अगर होता है तो कैसे होगा वैसे सभी कोई चाहता है मेरा फॉइव यहική है एक्जाम ना हो बच्चों की जो सबसे पहले आप लोग सुनी रहा है पिछले साल से ही कि जान है तो जान है तो आप बच्चों को जज करने के लिए उनकी लाइफ डेंजर मिने डिया सकते हैं यह मेरा पॉइंट ऑफ फीव है इसलिए एक्जाम एंसिल होना चाहिए बच्चे भी लगे हुए ट्वीटर पे कैंसिल बोड़ी जांट किये जा रहा है हर दिन और फैसला भी हमको लग रहा है हमारे हक में आयागा बस दो दिन का और इंतिजार करना है आजे काम तो होई गया है इतने दिन से जितने भी हम लोग मैनत कर रहा है हमारी मैनत रंग लाएगी औ और साथ में आपको यही बता दना चाहता हूँ कि सीवेसी की तरफ से जो भी फैसला आएगा सायद वही स्टेट का भी फैसला रहाएगा स्टेट बोड का आप भी बहुत परेसान होंगे कि आपको इतने सारे डेट्स मिल गया है हर समय आपको लगा कि अब हमारा डेट कनफ हो गया पर मैं प्रामिस करता हूं धर्सटे को जैसे ही डिसीजन आएका मैं वैसे वीडियो बना कि अपलोड कर दूंगा तब तक पढ़ाई करते ही है विदाउट इस अल्दो वेरी बेस्ट